जय हिंद मेरे प्यारे विद्यार्थियों, आइए आज मैं इस वीडियो के माध्यम से आप सभी को बताऊंगा कि मैट्रिक का रिजल्ट कब आएगा। जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में भी आप सभी को बताया था कि जो मैट्रिक का आपका रिजल्ट है वह 31 मार्च को आएगा और हमारे पास यह जो पेपर का कठिन है यह दैनिक भास्कर का है और इसमें छपी है कि 31 मार्च को आ सकता है मैट्रिक का रिजल्ट। जैसा कि हमने पिछले वीडियो में आपको यह बताया था कि मैंने इंटर में गेस किया था कि इस दिन रिजल्ट इंटर का आएगा, वाकई में उस दिन इंटर का रिजल्ट आया। तो मैंने गेस करके आप सभी के सामने यह डेट बताया था कि पूरी उम्मीद है कि 31 मार्च को रिजल्ट आएगा ही। आज आपका 30 तारीख है और बहुत सारे यूट्यूबर यह बता चुके हैं कि रिजल्ट आपका आ रहा है 2 बजे और बहुत लोग कर रहे हैं कि रिजल्ट आ रहा है 3 बजे। न हमारा रिजल्ट 2 बजे आ रहा है और न ही 3 बजे आ रहा है, अर्थात आपका आज 30 तारीख है और आज रिजल्ट नहीं आएगा। और हो सकता है कि बिहार बोर्ड ने फिर से एक बार रचेगा इतिहास, चूँकि इससे पहले भी पिछले साल 31 मार्च को ही रिजल्ट पब्लिश किया था और इस बार भी 31 मार्च की पूरी उम्मीद है, यानी कि कल आपका मैट्रिक का रिजल्ट आने का 100% संभावना है। चूँकि टॉपर वेरिफिकेशन भी समाप्त हो गए हैं तो बस उनको अरेंज करना बच गया है। पेपर का जैसा कि कठिन में आया है तो उम्मीद है कि रिजल्ट आपका कल आ जाएगा, लेकिन हो सकता है कि टॉपर वेरिफिकेशन जो किया गया है उसका यदि लिस्ट उन लोगों के द्वारा तैयार नहीं किया गया होगा तो एक दिन डिले हो सकता है, लेकिन पूरी उम्मीद है कि रिजल्ट आपका कल आ जाना चाहिए। चलिए क्या कहता है इसमें आगे खबर पढ़ लेते हैं उसको। कहता है कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने मैट्रिक परीक्षा 2023 का परिणाम जारी करने की तैयारी पूरी कर ली है। इसके माध्यम से बताया जाता है कि बिहार बोर्ड ने सारे प्रक्रियाओं को पूरा कर लिया है। आगे कहता है कि बिहार बोर्ड के अध्यक्ष ने बताया कि 30 मार्च को रामनवमी है और 31 मार्च, क्या मार्च? 31 मार्च, 31 मार्च तक हर हाल में रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। गौरतलब है कि मैट्रिक की परीक्षा के रिजल्ट का इंतजार, रिजल्ट का इंतजार, रिजल्ट का इंतजार 16 लाख परीक्षार्थियों को है और 16 लाख परीक्षार्थी आ कम से कम में गुना कर लीजिए दो से, दो से गुना इसलिए हम करने के लिए बोलते हैं कि एगो माता और पिता दोनों बेचैन है। यानी कि मैट्रिक का रिजल्ट एक ऐसा मतलब लोगों के लिए बन चुका है कि बच्चों से ज़्यादा तो परेशान उनके गार्जियन होते हैं। और चूँकि हम लोग ऑफलाइन क्लास पढ़ाते हैं तो बहुत सारे लोगों का, गार्जियन का, बच्चों का मैसेज आता है कि सर रिजल्ट कब आएगा। तो हमने जैसा कि आपको पिछले वीडियो में भी बताया था कि रिजल्ट कब आएगा, और आज भी मैंने आपको बता दिया कि पूरी उम्मीद है कि इकतीस तारीख को रिजल्ट आएगा। चलिए, वीडियो आपको कैसा लगा, यदि आपको पसंद आया तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब निश्चित रूप से कीजिएगा। चूँकि जैसे ही बिहार बोर्ड का रिजल्ट आएगा उस समय लाइव आकर भी मैं आप सभी का रिजल्ट को चेक करूंगा और जो भी अपडेट होगा उसको देता रहूंगा। Thank you.